तो यार, AdSense Approval में 50% काम तो theme काही होता है, जब भी आप एक अच्छा theme यूज़ करते हो, आपको जल्दी approval मिलता है, अगर आप एक बेकार theme यूज़ करते हो, आपको AdSense Approval नहीं मिलता है, बहुत ब्लेड लगता है approval मिलने, तो इस वीडियो में आपको best WordPress theme के बारे में मैं website designing, SEO, and blogging tips and tricks का पर वीडियो में दरता हूँ, तो आपने में वीडियोस नहीं देखे, चैल में जोड चेकाउट कर देना, बहुत इंट्रेस्टिव वीडियोस आपको में जाएंगे, and in this video guys, मैं आपको अदाऊंगा best WordPress theme के बारे में, जिनका यूज़ करके आप अपने website साइट पे अपने WordPress पे आप AdSense Approval easily ले सकते हो, बहुत ही premium theme होंगे, बहुत ही user friendly theme होंगे, यहाँ पे एक click में आपको कुछ ऐसे demos मिलेंगे, जिसका यूज़ करके आप AdSense Approval quickly ले सकते हो वाई, आपको कुछ भी ले जाएंड डिया और चेंज करने की जूराद नहीं है, ऐसे वीडियोस बनाने में अच्छा लगता है, तो गाइस, लेट्स वेगेन, पीसी मा आ गया है, यहाँ पर देख सकते हो, पहला जो theme हो है, बहुत सारे WordPress theme होगे, यह सभी theme जो है 100% AdSense Friendly है, आप AdSense Approval के लिए अपने WordPress में इस theme को यूज़ कर सकते हो, यहाँ पर जो है, यानि जो है, नियूस पेपर का, नियूस मेगजीन theme होगे, नियूस पेपर theme सभी लोग यूज़ करते है, अल्मोस्ट, यह सभी को पता हुआ, यह जो है 100% AdSense Friendly हो रहा है, यहाँ पे आप जो एक प्रीविल्ट अप्लेट का यूज़ कर सकते हो, यहाँ पर सब्सक्राइब कर सकते हो बहुत मस्त ले अउड़ मिलता है किसी भी पोस्ट के उपर जब वक्रीक किटा겨ð ठाएंड पोस्ट को क्लीक प्लिकाँ यहां पर लेयाउट टिंपल रहता है यहां पर यूदॉ सपल रहता है है अरसे पूस्ट का लिए उस्थ काते सब्सक्राइब 20 को अनुदिधर कंशे करते HERE ali ride यूज कर सकते हो 100% एडसेंस फ्रेंली है यह आपको डिस्क्रीपिशन लिंक मिल जाएका है अगर आपका थोड़ा वे दिमाग होगा आप इसको फ्री में भी डाउनलोड कर सकते हो फ्री में यूज कर सकते हो एंड बहुत सारे साइट में आपको जीपेल लाइसेंस वाले थी इस निउस को बिंदास आगमन करके यूज कर सकते हो बहुत मस्त टेम्लेट है तेक सब्सक्रीपिशन को क्लिक करूं में फूल स्पीड में खुल जाएगा एंड इस लिए ज्यादा एटसेंस को ब्लैक ज्यादा पसंद रहता है आपको इस तिम को यूज करने से यहां पर आपको कोई भी एक्स्ट्रा चेंज करने नहीं पड़ता है यह जो प्रिविल्ड जाने इसका बहुत सिंपल आता है देख सकते हैं इसका मेनु भी बहुत अच्छा रहता है दन साइड़ भार भी होता है पोस्ट का कॉंटेंट पोस्ट ले आउट सभी कुछ अच प्रिवल्ड लेग सकते हों किसी भी लाइक पोस्ट को क्लिक करो बहुत सिंपल तरीके से बहुत फर्स्ट खुल जाता है इसलिए यह एटसंस फ्रेंद्ली थीम है आप जहां पी सर्च करोगे यह तिम आपको जरूर मिलेगा वहां पर एटसंस फ्रेंद्ली वर्डप्रस थ लाइक जे न्यूस का थीम आपको एजिली मिल जाएगा वहां पर होगे तो यह तो होगे कुछ पीट थीम भाई मतलब कि इनको पैसे देके खरिजना पड़ता है अगर आपको कम प्राइस में चाहिए जीपेल साइट्स वोगरा में खरिज सबता है बट प्री थीम बताओ वही ऐसा कुछ थीम बताओ जो फ्री में हो एंड हम इसको यूज कर सके एट्संस अप्रूवल के लिए तो अभी मैं आपको पूरा 100% फ्री तो यूज थीम बताओंगा तो स्पॉर्ड मैगजीन लेयाओड यह जो है रिसी थीम का एक लेयाओड है प्रिबिल टेंपरेट ह अब रिसी थीम का यूज करके जोगे एक फ्री थीम है उसका यूज करके एक एक एट्संस फ्रेली साइड बना सकते हो अगर आपको उतना भी बनाना नहीं आता तो सिंपल सा वहाँ पे आपको प्रिबिल एक टेंपलेट मिलता है स्पॉर्ड मैगजीन के नाम से सिंपली उ इस तरीके से यहां पर कुछ कॉंटेंट लिग देने आपको आपका रेडी हो जाएगा तीम किसी वोश्ट को क्लिक कर आप उजए पोस्ट अट करने किसी पोस्ट को एट करो फटक से खुल जाएगा कि वह रिसी थीम वान अद दो फ़स्टेंट वोडप्रेस थीम है बहु वोडप्रेस के थीम सेक्शन पर भी मिल जाएगा वहां से डायरेक्ली इस्टोर कर सकतो हो कहीं से डाउनलोड करना नहीं पड़ेगा यह थीम को जाड़ा कि लिए आप वोड़क्रेस के थीम सेक्शन में चलना सर्च कर देना mh magazine के राम के थीम है थोड़ा सा एडिट करना पड़ता है और आपके एड़सेंस डिडिसाइड बना सकते हो देख सकते हो तो कुछ थीम का लेयाड ऐसा दिखता है आपको बस यह डिट करना पड़ेगा कि यह जो बैग्राउंड इमें चाहिए इसको हटा देना है वाइट कर देना है पूरा कब फूरा वाइट रहना च के थीम सेक्षन में यह मिल जाएगा एमेच मैगजिन थी महां से इस्टॉल कर सकते हो डाइरेक्ली कुछ आपके पास लेयाओड आ जाएगा सिंपली इस वाले एड़ अगरा को हटा देना देन जो आप पोस्ट एड़ कर दना है इसमें सिंपली एंड यहां पर सभी कुछ रेडी हो जाएगा आपका सिंपली किसी पोस्ट को क्लिक करोगे पोस्ट खुल जाएगा सिंपल तरीके से यहां पर सर्च का लाइक सभी का लेयाओड अल्रेड बना हुआ रहता है सभी कुछ आपकुछ जस्ट पोस्ट करना पड़ेगा एंड जो मेन्यू अगरा एड़ कर सकते हो इसमें थोड़ा अलग कलर यूज करते हो ब्लू कलर वगरा तो आपको ईज़ी रहेगा तो कुछ ऐसा है देख सकते हो साइट का डिजाइन बहुत मस्ती में मैच मैगजरें यहाँ एंप सर्च कर देना मैज़नमेगजर वोर्ड्प्रेस के स सक्षन में इसको कर सकते हो बहुत फक्लिक करो किसी साइट पर covers themeْ किसी भी साइट में इसका नेम मिल जाएगा जनहां पर जो आपको like sidebar value जो है यहाँ पर like instant breaking news वाला section भी मिल जाता है यहां पर बहुत मस्त सा इसका लेड़ रहता है इसलिए इसमें एडसी इतना जल्दी मिलता है क्योंकि टेक के हिसाब से यह थीम सबसे बैस्ट लगता है मेरे को इसलिए बहुत सारा जगा रहता है एक टेक ब्लोग में आपका जो है एक डिजैन चाहिए जिससे जो इसलिए एट्रेक्ट हो साइट के उपर एंड आपका साइट यूज़ करे ज्यादा तो उस तरीके लियाओड मिलता है जनहां थीम जो है इसका नाम है जना न्यूस आप सब्सक्राइब करते हैं सब्सक्राइब कर देना होता है जो भी चीज़े आपको चाहिए वह सेटिंग कर देना होता है आपका थीम रेडि है अब यूज़ करना रडिकार यह यह पांच थीम थे बेस्त एडसेंस फ्रेंद़ी वर्डप्रेस तीम जिसको यूज़ करके वर्डप्रेस में एडसेंस अप्रोल लें सब्सक्राइब एडसेंस तूब़र स्थीम वाल इस्टाल करना थोड़ा अशा चेंजेस कर देना प्राइबिजी परी से कॉंटेक्स पेजेस टाल देना एंड आपका साइट रेडी हो जाएगा एटसेंस एप्रोवल के लिए पस पोस्ट एडिट करना रहता है वही पोस्ट नहीं डालोगे तो एटसेंस एप्रोवल मिलेगा नहीं आपको बता हुआ 25 से 35 पोस्ट आप एट करना तब ही जाकि जो आपका एटसेंस एप्रोवल मिल जाएगा simple simple step मैंने आपको फूरा detail में बता रखा है पहले से कैसे आप जो एटसेंस एप्रोवल ले सकते हो क्या कुछ प्रोसेसर होते हैं क्या कुछ requirement होते हैं वीडियो देख लो भाई description में मिल जा झाल